नमस्कार नियूज नाइट में आप सभी का स्वागत है। नियूज नाइट में चर्चा होगी बात करनाटक के सीम पर लगे बिस्टाचार के आरूप में क्या हुआ आज दिन भर दिखाएंगे ख़वर पियम मोदी के कल महरास्ट के दोरे की भी होगी बात दुनिया की हर जरूरी और महत्मुल ख़वर की शुरुआट हैडलाइस के सा जम्मु कश्मीर में दूसरे चलांका मदान शांधिपोन संपन कड़ी सुरक्षा के बीच बड़ी संख्या में पोलिंग बूद पर उम्रे मदाता 83 और पुन्च में सबसे अधिक हुई वोटिंग 16 देशों के राजनाइकों ने भी देखा जन्नत में जम्मुरियत का जश्न उमर अब्दुल्ला सहीद 249 प्रत्याशों की किस्मत ईवियम में हुई कैद विस्थापित कश्मीरियों के लिए जम्मु उधंपूर और दिल्ली में बनाए गए विशेश मतदान केंद्र विस्थापित कश्मीरियों ने बढ़ चल कर किया मतदान दस साल बाद हो रहे चुनाओ को लेकर दिखा खासा उत्साह प्यम मोदी ने लोग के तंत्र में बढ़ चल कर हिस्सा लेने के लिए जम्मु कश्मीर के मतदाताओं को दिया धन्यवाद प्रदार मंत्री की हरियाणा में हुंकार दलितों परत्याचार और भस्टाचार को लेकर कॉंग्रेस पर जम्करवर से कहा कॉंग्रेस ने हरियाणा को कर दिया था दलालों और दामादों के हवाले बीजेपी ने दिया प्रस्टाचार मुक्त शाषट कॉंग्रेस आई तो प्रदेश को कर देगी बरबाद मुडा लैंड इसकैम बामले में फिर बढ़ी करनाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमया की मुश्किले अब लोकायुक्त के अधिकारी करेंगे गोटाले की जाच भाश्पाने सिद्धारमया के इस्तीफे मांग को लेकर खुलाब मुर्चा कारकरताओंने सियम आवास का किया घेराओं सीवी आई जाच की मांग की पंडित दीन देयाल उपाध्याए की 108 मी जैनती उपराश्पती जगदीव धनकर ने सीकर में दीन देयाल जी की प्रतिमा का किया अनावराण पधान मंत्री मोदी, अमित शाह, जेपी नड़ा, योगिया जेतनात समेथ कई नेताओं ने किया दीन देयाल जी को नमन बारत में अर्थ विवस्ता को गती देने और सो देशे निर्माण को बढ़ावा देने के लिए शुरू किये गए अभियान मेकन इंडिया की दसमी वर्षगाट आज प्रधान मंत्री ने देशवासियों को दी हारदिक बधाई कहा हमारे देश को विनिर्माण और नवाचार का केंद्र बराने के लिए एक सो चालिस करोण भारतियों के सामोहिक संकल्प को दर्शाता है मेकन इंडिया इसराइली सेना ने हिजबुला के दरजनों ठीकानों को बनाया निशाना हमले में 50 से अधिक लोगों की मौत हिजबुला का भी मोसाद की इमानत पर रॉकेट डगने का दावा पहली वार तेल अवीब को बनाया निशाना शतरंज ओलम्पियार्ड में इतिहास रचने वाले भारतिय धुरंदरों से पधार मंतुरी मोदी ने की मुलाकात देश की जोली में पहली वार सौन पदक का लाने वाले चैंपियंस को दी जीट की बदाई खबरों पर डालते हैं विस्ता से नजर और सबसे पहले बात जम्मु कश्मीर के जमुरियत के जश्ट की करते हैं जम्मु कश्मीर में आज दूसरे चैंप की वोटिंग हुई छे जिलो की 26 विदान सभा सीटों पर आज ही भी पहले दोर की तर जमकर वोटिंग देखने को मिली है ये वाओं महिलाओं में जबर्दस उत्साह देखने को मिला जम्मु कश्मीर में जम्मुरियत के जश्ट का गवाह बनने के लिए आज 16 देशों के राजनाइक भी पहुँचे हुए थे जम्मु कश्मीर विधान सभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए 26 विधान सभा सीटों पर मतदान हुआ मतदान सुभा 7 बजे से शाम 6 बजे तक चला स्वतंत्र निश्पक्ष और सुशारू मतदान सुनिशित करने के लिए वेब कास्टिंग सुभिधा के साथ 1056 शहरी और 2446 ग्रामीन सहिद 3502 मतदान के इंदर स्थापित किये गए हैं इस चरण में पूर्व मुख्य मंत्री उमर अब्दुल्ला, जेके PCC अधक्ष तारिक हामित कर्रा और BJP जम्मु कश्मीर प्रभू रविन्दर रेना, अलताफ बुखारी सहिद 249 मिदवारू के किस्मत दाव पर है दूसरे चरण में जम्मो के रियासी, राजौरी और पुंचु और कश्मीर घाटी में श्रीनगर और बरगाम जिले में वोट डाले गए 15,500 से अधिक कश्मीरी प्रवासी मतदाताओं के लिए जम्मो, उधंपुर और दिल्ली में 24 विशेश मतदान के इंडर बनाए गए थे यहां बड़ी संख्या में विस्थापित कश्मीरियों ने अपने मतदिकार का प्रियोग किया शांति पूर और दिश्पक्ष जुनाव के लिए प्रिशासन के तर्व से भी सुरक्षा के पुक्ता बंदोबस्त की गए थे श्रीनगर में मतदान के लिए लोगों में गजब का उत्सा नजर आ रहा था श्रीनगर की जादीवल विधान सभा में तो लोगों गोट डालने श्रिकारा और नाव के सहारे पोलिंग भूत तका रहे थे यूनिस भाई इतनी मसकत करके आप यहां वो बूत तक आए हैं लग रहा है कि अब लोगों का डेमोक्रेसी में लोकतंत्र में विश्वास है और अपनी नई सरकार चुनने जा रही है मतदान को लेकर मतदाता बेहत उत्साहित नजर आए और उन्होंने आने वाली सरकार से काफी उम्में दे भी जताई है मेरा फर्स टाइम बोट है यहां पर मैं स्पेशली डेली से आई हूँ यहां पर बोट मतलब आप्ट करने के लिए और इतने डाइम बाद बोट हो रहा है यहां पर मतलब एक्शन्स हो रहे हैं तो मैं जादियों एक अच्छी सरकार आए जम्मू कश्मीर में हो रहे दूसरे चरण का चुनाव देखनी के लिए कई देशों के वरिश्ट दाजनाईकों का एक उच्छ स्तरिय प्रतिनिदी मंडल बढगाम शेत्र के एक मतलब केंद पर पहुंचा इस दौरे का उदेश घाटी में चुनावी प्रक्रिया के शांतिपोन संचालन और लोगों की बड़े पैमाने पर लोगतांत्रिक प्रक्रिया में भागिदारी को प्रदर्शित करना था चुनावायोग ने आज जम्मु कश्मीर के दूसे चरण के दौरान हो रहे मतलबान का निरिक्षन किया वो इलाके भी हैं जहां पहले कभी बोटिंग नहीं हुआ करती थी डिफरेंट किसम की कॉल आया करती थी कट्रा विधान सभा के मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की खासी फीड देखने को मिली इस बार का चुनाव डिफरेंट को लेकर चल रहा है जिस तरह 2014 के बाद पहली बार जम्मु कश्मीर में विधान सभा के चुनाव हो रहे हैं तो उसके चलते हुए सब वोटरों में उत्सा है कश्मीर घाटी में महिला और युवा मतदाताओं ने लोकतंत के महापर्व में जम कर हिसा लिया कि पहले आपका शुकर गुजार हूँ कि आप इतने दूर से इस पहारी आरिया में आए हुँ आज कोई नीज वाला यहां नहीं पहुछा आर्टिकल 370 हट्टी के बाद मतदान के लिए लोगों में जोटसा और जोश दिखाई दे रहा है वह स्पष्ट करता है कि जम्मू कश्मीर के लोग लोगतंत्र में अपना विश्वास अपना भरोसा जता रही है श्रीनगर से रमात्या की निशांद राई के साथ जम्मू से धीरच और आमरेंज की रिपोर्ट जम्मू कश्मीर में दूसरे चनल की आज वोटिंग हुई है और शाम करीब पांच बजे तक का जो अंधिरम आकला है वो है 54.1 एक एक फीसिदी जो की वोटिंग हुआ हलाकि ये अंतिम आकले नहीं है इसके बारे में चुनावायो के दोआरा बाद में जाणकारी साजा की जाएगी अब बात हरीयाला की करते हैं प्धानमंतरी नायदिर मोदी ने को दलितों और पिशलों के 하क को चीनने वाली पार्टी बताया है हरियाला के सोनीपत में चुनावी रैली में पियम मोदी ने कॉंग्रेस को जम कर घेरा पियम मोदी ने हुड़ा सरकार के समय हरियाला में होने वाले दलितों पर अत्याचार का मुद्दा भी उठाया तो कॉंग्रेस पर आरक्षण विरोधी होने का आरूप लगाया पियम मोदी ने दस सालों में डवल इंजन की सरकार द्वारा हरियाला में किये गए कामों को गिनाया तो किसानों ये वाओं महिलाओं के साथ औद्यों की विकास के आंकड़े भी जनता के सामने रखे हरियाना विधान सवा चनाव में आज भाजबा की योड से सबसे वड़े स्टार प्रचारक प्रधान मंतरी नैदर मोदी ने मोर्चा समभाला पियम मोदी ने बीजेपी की डवल इंजन सरकार द्वारा वीते दस साल में हरियाना में किये गए कामों को गिनाया तो कॉंग्रेस पर जम करवर से पियम मोदी ने सोनी पत्म चनावी रैली को संबोधित करते हुए कॉंग्रेस की पूर्ववर्ती हुड़ा सरकार पर दलितों के खलाफ काम करने का आरूप लगाया पियम मोदी ने कहा कि कॉंग्रेस सरकार के समय हर्याणा में दलीतों पर अत्याजार होते थे जिसे कॉंग्रेस का संदक्षन प्राप्त था जब भुड़ा जी यहां सियम हुआ करते थे तब ऐसा कोई साल नहीं था जब दलीतों के साथ अन्याएं नहीं होता था अनेक दलीतों को जान से हाथ दोना पड़ा दलीत परिवारों की बहु बेटियों प्रत्याचार होते थे हर कोई जानता था कि दलीतों के खिलाब इस गिनों ने खेल को कॉंग्रेस ही खात पानी देती है यह आज हर्याना का दलीत समाज एक बार फिल हर्याना के अंदर कॉंग्रेस का जो ड्रामा चल रहा है उसे देख रही है वीते दिनों दलीत कॉंग्रेस नेता कुमारी शेल्जा पर कॉंग्रेस के बड़े नेताओं द्वारा की गई अपमान जनक बातों पर इशारों में जिक्र करते हुए पियम मोदी ने कहा कि कॉंग्रेस में दलीतों का अपमान होता है वहीं पियम मोदी ने कॉंग्रेस को आरक्षन के मुद्दे पर भी जम कर घेरा और कहा कि कॉंग्रेस के शाही परिवार के डिने में ही आरक्षन का विरोध है पियम मोदी ने कॉंग्रेस की सरकारों पर राज्यों में अस्थिरता फैलाने का भी आरोप लगाया सिलसलेबार तरीके से गिनाया कि किस तरह से कॉंग्रेस के नेता निजी हित के चलते जनता के हितों के साथ समझोता करते है प्रधार मंत्री नैंद्र मोदी ने कहा कि 20 साल में हर्याना में बीजेपी की सरकार और उसके मुख्य मंत्री पर रस्टाचार का एक भी आरोप नहीं लगा लेकिन कॉंग्रेस की सरकार ने हर्याना को रस्टाचार का अड़ा बना दिया था कॉंग्रेस ने हरियाना को दलालों और दामादों के हवाले कर दिया था हरियाना में एक भी नोक्री ऐसी नहीं थी यह दस साल पहले की कता है एक भी नोक्री ऐसी नहीं थी जिसमें खर्ची और पर्ची न चलती हो सरकारी ठेकों में जम कर प्रष्टाचार होता था प्रधान मंत्री नैंद्र मोदी ने किसानों युवाओं महिलाओं के लिए किये जा रहे प्रयासों को गिनाते हुए हरियाना के लिए एक दशक में किये गए कामों का लेखा जोखा भी जनता के सामने रखा प्यमोदी ने बावा साहब की विचारधारा पर चलकर आध्योगिक विकास करनी की अपनी मोहिम का ذक्र किया जिसके चलते समाज के प्रष्टोय वर्व को इसका फायदा मिल रहा है तो यह भी गिनाया कि कैसे हरियाना में आध्योगिक विकास किया गया है उन्होंने कहा कि अगर कॉंग्रेस गलती से हरियाना में आ गई तो राज्य को फिर से पीछे ले जाने का काम करेगी हरियाना में निवेस नहीं आएगा तो नव जवानों को नौकरी कैसे मिलेगी कॉंग्रेस को बोड़ देना यानी हरियाना की स्थीरता और विकास को दाओं पर लगाना है बर्बादी के दरवाजे खोलना है पियम मोदी ने सोनी पत्मे भाज़बा के संकल पत्र का ब्योरा भी पेश किया जिसके तहत मौझूदा चुनाओं में बीजे पी ने कई वाइदे किये हैं पियम मोदी ने इन वाइदों को पूरा करने की गारंटी भी दी रेला के गोहना में कांग्रेस पार्टी पर प्रदान मंत्री नेरेंद मोदी ने जम कर हमला किया प्रदान मंत्री का कहना है के कांग्रेस पार्टी करप्षन की जन्नी है और कांग्रेस पार्टी में करप्षन उपर से लेकर नीचे तक फैला हुआ है दस साल पुराने हुड़ा राज का भी उन्होंने जिक्र किया किस तरीके से दलतों के उपर अत्याचार होते थे कैमरमें जगमोन के साथ नीरा सिंग, डीडी नियूज, गोहाना, सौनिपत तो प्रधान मंत्री की रैली और जम कर वार बलट वार देखनों के मिला है तो कैसी है, हर याना किस वक्त की सियासत उसी पे करेंगे चर्चा, इस से जुड़ा है मारा आज का विशेश भी कांग्रिस पर जम कर वरसे पीअब मोदी, तो अपने आप में प्रधान मंत्री की गो प्रधान मंत्री ने एक बहुत बड़ा और सीधा हमला बोला है कि दलालों और दामादों से अगर हरियाना को बचाना है तो कांग्रिस को वोट नहीं बलकि बीजेपी को देना होगा, तो जब दलालों की बात करते हैं तो ब्रस्टा चार सीधे तोर पे निशाने पे है और दामादों की बात करते हैं तो परिवारबाद भाही बतीजावास सीधे तोर पर क्योंकि उड़ा साब की सरकार के समय ये तमाम बातें जनता ने देखी हैं दूसरों के रिष्टों पर उंगली उठाना मोदी जी की पुरानी आदत है क्योंकि उनके अपने खुद के निजी रिष्टे और उन्होंने किसी से रखे नहीं पहली बात दूसरी बात मान्य परधान मंतरी जी से ये उमीर नहीं थी कि वो भगवान शरी करशन के हरियाना जहां पर भगवान हरी आये थे सर गोहाना का कांड तो याद होगाँ सर. आपको भी संभटाँ उससी बेर्ट से हते हैं गोहाना का दलित हत्या कांड सबको याद है. और आज वहीं पर ये रह ली थे जी सबसे पहली बात कॉंग्रेस पर्टी के प्रजवक्ता विजे जी कह रहे हैं कि प्रदान मंतरी का रिष्टा किस से किस से नहीं प्रदान मंतरी जी का रिष्टा पूरे देश से हैं एक सो चार्लिस करोड भारत वासियों से है और हर्याणा से विशेश तोर से है इसलिए आप अपनी भाषा का थोड़ा सा सही अब रखेंगे तो अगर उस पर बात की जाएगी तो इतना दर्द क्यों हो रहा है आपको इतना दुख किस बात का है ये मेरे पास 2013 की एक मीडिया की रिपोर्ट है हर 18 मिनिट में होता था दलितों पर एक अत्याचार एक बड़े अकवार में छपा था मिर्चपूर का कांड किसी ने भूला नहीं है इसी रिपोर्ट में लिखा हुआ है समाजिक बदलाव और तरक्की का नारा अभी भी हकीकत से काफी दूर 32% लोग गाउं में दलितों की अलग लाइन लगाई जाती थी 40% गाउं में वहाँ पर पानी देने में समस्य आती सरकारी स्कूलों में अलग पंक्ती में बठाय जाता था और ये सब कुछ शाशन पोशित तरीके से होता था तो अगर आपकी घ्रणा मन में थी दलितों, पिछडों, वंचितों को ले करके और आप उन पर एक सून योजित तरीके से प्रताड़ना करते थे और उसका उल्लेक प्रधान मंत्री जी ने किया है तो आपको अपने इतिहास में जवाब देना पड़ेगा आप नहीं भाग सकते क्यों आपका बंध है दूसरी बात किस प्रकार से CLU का गैंग हरियाना में चलता था दस साल के अंदर 25,000 एकड किसानों से लेकर के अगर यह आकड़ा गलत हो तो विजे जी बता देंगे मैं हरियाना से आता हूं इसलिए जाता हूं पच्छिस हजार एकड किसानों से लेकर के इंडस्ट्री में दमादों को बाटने का काम किया अब दमाद कई थे समस्या यह है हुट्डा जी ने अपने दमाद को खुद को दिये साथ पेट्रोल पंप एक दमाद इनका राष्ट्रिय दमाद था एक दमाद इनके और जा रहा है यह सामने कहा जा रहा है क्योंकि जनता यह जानती है इसने केरा अगरे बस दिना है कॉंग्रेस पार्टी अपनी इस बात को समझ के चले जो कुछ आशन का काल उनका था हर्याणा की जनता जानती है शांतनू जी यह बहुत जरूरी है कि अगर 10 साल का इधर शाश को लेकर जानती है कि अबने ठीक कहा है कि मैं हर्याना को इस तरह से देखता हूं बाजपा के लिए वो एक ट्रडिशनल स्टेट नहीं है बाजपा के वल दस साल से वहां पर काबिज है और जो हर्याना के उसके पहले मुद्दे क्या तो परिवारवाद का बड़ा बड़ा कि वह बजन लाल होंगे देवी लाल होंगे चटाला होंगे उन्हीं के परवारों की तो भाजपान एक बड़ी फ्रेश एर कि कहते है कि खतर साथ जो संग के बड़े बैक्राउंड से आते है निष्ठावान विक्ति है उनको उनको सिय मनाया उसके बाद अभी जब उनको न वो उनको साथ हर डिस्ट्रिक में एक एक फैलो रहेगा वो देखेगा कि जो गवर्मेंट की स्कीम से की ड्राइविंग लैसानी से बन पा रहा है क्या फैमिली आइडी के थूरू सारी स्कीम्स अच्छे से मिल पा रही हैं क्या तो यह इस तरह के जो काम हुए हर्याना में नई नई चेतना आई हां लोकसभा एलेक्शन में थोड़ी जाती समय करती लेकिन उसमें भी अगर आप विदान सबावाइस देखें तो करीब 44 सीड में भाच्छपा आगे थी तो यह इलेक्शन जो हमें एक मेने पहले लग रहा था कि थोड़ प्रो कॉंगे जा रहा है व रख रख तो अगई है कॉंगरिस की चो क्लह दिख रही है विलकुल सामने से आ गई है जो है कि मैं सुर्जे वाला झीड़ फान, मैं उड़ा चीड़र फान, मैं कुमारी शेलजा जीड़र फान, मेरे खाल से अगर मैं कॉंगरेस का किंसल्टेंट होता, जो उन्स तो कहता भी, कुमारी शेलजा आपके लिए बड़ा नाम है, मैला, दलिट ऐसा हरियाना ऐगाए, लेकिन अपने आप कई सवाल हैं जो जनता के जहन में होंगे खास और से हरियाना के लोकर विजय जी ये सवाल अपने आप में बहुत महत्पूल है कि तो राहुल जी पहुंचे ने भी तक करने के लिए कोई रैली दूसरा चीज ये कि कॉंग्रेस की आपसी कल है हर दूसरे दिन सामन आती रहती कल ही सुर्जेवाला साब ने अपनी एक्षा जाहर कर दी सीम बनने को लेकर उससे पहले हम जानते हैं शैल्जा जी का हुड़ा साब का लगा था तो ये तो अपने आप में एक तरीके से कॉंग्रेस में ही एक रिफ्ट दिखाई पड़ रहा है ना पहली बात कॉंग्रेस में कहीं कोई मतवेद नहीं है सुर्जेवाला जी की निजी इच्छा है शैल्जा जी ने कहा कि उनकी निजी इच्छा है कि वो सीम बने लेकिन हर्याना की जनता की इच्छा है चौदरी गुपेंदर सिंग हुड़ा जी सीम बने इसमें किसी को कोई तराज नहीं है ना सूर्जेवाला जी को ना शेल जाजी को अब रागा जी तो कह रहे थे कि विधायक तरह करेंगे बाद में बिल्कुल सही कह रहे हैं हुड़ा जी क्योंकि हुड़ा जी को मालूम है कि हर्याना के जितने भी वरतमान में विधायक रहे कांग्रेस के और जो जा रहे हैं पूर बहुम्त के साथ सरकार लाने जा रहे हैं वो सभी विधायक उन्में मुख्यमंति देखते हैं वो उने चाहते हैं इसलिए वो कह रहे हैं कि विधायक जो चुनेंगे सीड़ी सी बात है अब आप जरा भाजबा के जवाब ले लीजिए इनके नेताओं ने मै कॉंग्रेस से लड़ेंगे चुनाऊ। परीदभाद के अंदर बताता हूं कॉंग्रेस कंडिरेटों की मदद कर रहे हैं आज पूरे हर्याना में भाजबा भाजबा को हरा रही है थी अप की विज्य जी आवाज विजय जी क्या ये एक बड़ी वजय होगी भाजपा भाजपा को हरा रही है इसलिए भी हम जीतेंगे दूसरा प्धार मंत्री जी तो कह रहे थे कोई एक बड़ा ब्रिस्टाचार का आरोप कॉंग्रेस ने नहीं लगा पाया दस साल के शाशन में कोई एक बड़ा गपला गोटाला ऐसा कोच होई ही नहीं है प्धार मंत्री सीधे बोल के गए हाँ आप बता देता हूँ जी प्रॉपर्टी आईडी देश और दुनिया का सबसे बड़ा गोटाला किसी राज्य दौरा जिसमें एक घर की आईडी के नाम पर लोगों से दस अजार से लेकर दो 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 लाख रुपे तक बसूले गए ग स्वारों के समाज सिटी के गोटाले खुद सरकार में हजारों करोण के गोटालों के सिदार जी वो तमाम गोटाले गिना रहा है आपकी सरकार किसमें कि सर्कारती आपको हर्याना की थोड़ी सी जानकारी लेकर क्यानी चाहिए विजे जी क्योंकि प्रॉपर्टी आइडी क्या है ये आपको पता होना चाहिए प्रॉपर्टी आइडी हर्याना के लोगों के लिए सुगमता से कैसे डिजिटलाइज हो सके उनका प्रॉपर्टी का काम उसको ल है हुड़ा जी सीम बनेंगे अरे शेलजा जी ने अन रिकॉर्ड कहा है कि मैंने अपनी मुख्यमंत्री के लिए दावेदारी पेश करी इसका मुझे खामियाजा भुगतना पड़ा अब कॉंग्रेस पार्टी की बड़ी नेत्री कॉंग्रेस पार्टी की सांसद वो आज तक क किसी नेता को किसी सांसद को वो सब लोग ग्राउंड पे लगे हैं या अपने मन गणन दुनिया में चलना चाहते हैं तो उसका तो कैसे उसको कोई दूर कर सकता है मेरा तो कहना सिर्फ साफ है आज हर्याना की जंता के सामने में विकल्फ बिल्कुल सपष्ट है हर्याना की हर्याना की जंता ने 10 साल में भारतिय जंता पार्टी का असाशन देखा है कहां 2014 से पहले हर्याना के अंदर जीरो यूनिकॉंस थे आज दस फ्यूपर यूनिकॉन है एक बिल्लियन डॉलर की कंपनिया का एक क्रोड़ साथ लाक नए रोजगार ये पीफो के डेटा के नाते दस साल में बनाए कहां 45 लाक का था वो पहले आज भार्याना के अंदर किस प्रगती की रहा बनी है कैसे सडकों का जाल बिछाए कैसे सभी फसलों पर MSP आई है अनेग मुद्दे हैं उनको लेकर के हर्याना की जंता वोट करेगी और ये खर्ची पर्ची और दमाद और दला वाली सरकार को पार करस्ता दिखाएंगी इन वेशन को अवार्ड में जा रहा था है अगर सौ चेस फालों सब्सक्राइब करा गया कि आपकी प्रपर्टी के प्रियोक जिदुरुपाजी न है कि प्रॉपर्टी के टाइटल बिल्कुल नीड हो जाए आपका टाइल थो आपको रहा है इसमें को विवाद ना रहा है आप उसे इंटरनेट से निकालना है, आपको एक आईडी जैसे आदार कितने मिल जा है, उसमें बिलकुल पता लग जाए कि वो आपके आदार से जुड़ी है, तो वो तो बहुत अच्छा पूरी हो कि उसे गवरनेंस में कई उसकी केस्टेडी बन रही है, आपके रहे कोटाल और यहां पर एक चोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं, बहुत जल्दा हाजिर होते हैं, कुछ और महत्पूर ख़बरों से आपको रूब रूब कराएंगे वंडर वाल पुटी दे एक परफिक्ट फिनिश हाथ में जो कपिला पशुआर है उसका है, जो पशुओं की सेहत अच्छी रखता है और ब्याद भी बढ़ाता है, ले जाओ कपिला देश का नंबर बाट पशुआर हाथ दो कराते हो शब साबून के जगा हैंडवाश मोहन का प्रमोशन हो गया क्या? साबून हैंडवाश का है सिर्फ दस रुपे में 200 ml हैंडवाश पनाओ साबून पाउडर टू जेल हैंडवाश जर्म से बचाए शान बढ़ाए बात जब पीडियों के लिए बनने वाले घर की हो तो सिमेधारी बड़ी हो जाती है गैलेंट समझता है यह सिमेधारी अब डबल एम रिप्स के साथ गैलेंट एडवाश टी एमटी रिबार निर्मान का रियल हीरो एक ऐसा तबका जो रिटामन के बार में आज भी बिल्कुल नहीं सोचता वो है औरते औरते कमा के भी वन्नरेबल है तो एनपीएस एक एक एक्वालिटी ला रहा है हम सब एक बराबर प्लाटफोर्म पे हैं अपने बहतर कल को सुनिश्चित करने के लिए एनपीएस जरूरी है अब छोलिया हो या लोबिया सफेज चनिया काले चने सब को मज़ेदार बने अपने के बाद अब खबर करनाटक से करनाटक के चर्चित मुडा लैंड स्कैम मामले में मुख्यमंत्री सिद्धर रमया को एक और बड़ा जटका आज लगा है करनाटक हाई कोर्ट से उनकी याजशका खारिज होने के बाद अब वो बैंगलोरों के विश्वेश अदालत में सिद्धर रमया के खलाफ ज़ाज का आदेश दिया है उसा सिद्धर रमया के इस्तीफे की मांग को लेकर भाच्पा ने मुख्यमंत्री आवास का आज खेराव किया वहाँ कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री उन पर जमीन गोटाले के आरोप लगे है जब इसकी जाँ चुरू हुई तो करनाटा का के मुख्यमंत्री हाई कॉट चले गए हाई कॉट ने भी उनको एक और डिन्दा मारा उन्होंने कहा कोई मदद नहीं होगी और कली हाई कोटे साथ आप कहा कि जाँच के आबेस ही है और जाँच होनी चाहिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने हरियाना के सोनी पत में एक जनसभा को संबोधित करते हुए करनाटक में कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री सिद्धा रमया पर सीधा निशाना साथा और अब इस मौमले में स्पेशल पीपल्स कोट ने बुदवार को लोकाय। मैसूरू की जिला पुलिस को मोडा घोटाले की जाँच कर तीन महिने में रिपोर्ट साँपने का आदेश दिया है वहीं भाजपा ने सिद्धा रमया की इस्तीफे की मांग को तेज करते हुए मोर्चा खोल दिया है बैंगलूरू में भाजपा कारेकरताओं ने मुख्यमंत्री सिद्धा रमया के आवास का घिराव कर विरोध प्रदर्शन किया सिदारमया की स्तीफे की मांग कर रहे प्रदर्शन कारियों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया भाजपा ने बैंगलोरू की विशेश अदालत के जरिये करनाटक लोकायोक्त के सक्षम प्रादिकारी द्वारा सिदारमया के खिलाफ जाच का आदिश दिये जाने का स्वागत करते हुए इस पूरे मौमले की सीबी आई जाच की मांग की है सिदारमया की पावर्फुल चीफ मिनिस्टर ने कनाट बी अफेर इंवस्टिकेशन इन इस मुडा स्कैंडल मुख्यमंत्री सिदारमया के खिलाफ कोर्ट द्वारा जाच के आदेश से करनाटक की कॉंग्रेस सरकार बैक फूट पर है दर असल मंगलवार को करनाटक हाई कोट ने मुडा लेंड इसके मैमले में सिदारमया की उस याजिका को खारिच कर दिया था जिसमें उन्होंने करनाटक के राज़ेपाल के उस आदेश को चुनोति दी थी जिसमें उन्होंने सिदारमया के खिलाफ आरोपू की जाच की अनुमति दी थी अब विशेश कोड़ द्वारा जाँच के आदेश से मुख्यमंत्री सिद्धारमया की मुश्किलें और बढ़ गई है बेवरू रिपोर्ट डीडी नियूज बख्व संशोधन विदहक मामले में जेपीसी को एक करोन फीडबैक पिलने पर भाश्पा सांसाद और जेपीसी के सदस से निशिकांत दुवे जाँच की मांग की है बाश्पा संसाद ने जेपीसी अध्यक्षर जगदमिका पाल को पत्र लिखकर फीडबैक के स्रोतों की जाँच में कट्रपंति संगटनों जाकर नाइक जैसे वेक्तियों और आईएस आई और चीन जैसी विदेशी ताक्तों के साथ साथ उनके प्रोक्सी की संभावित बाश्पा संसद ने वक्फ बिल की जाच कर रही समिती के अध्यक्ष जगदमिका पाल को इसे लेकर पत्र लिखा है निशिकान दूबे ने अपने पत्र में कहा कि यह जानना जरूरी है कि क्या विदेशी संस्थाए संगठन और व्यक्ति जान बूच कर हमारी लोगतांत्र प्रक्रिया में हेर फेर करने के लिए इतनी बड़ी संख्या में फीडबैक भेज रहे हैं भारत एक मजबूत संसदिय प्रणाली वाला देश है और इस तरह एक जुट होकर विदेशी हस्तक्षेव के माध्यम से इसे प्रभावित करने का कोई भी प्रयास राष्ट्रिय सं प्रभुता के लिए सीधा खत्रा है इन फीडबैक के एक बड़े हिस्से की सामगरी एक जैसी है या इसमें मामूली बदलाव हैं जिससे संकेत मिलते हैं कि इन में से कई फीडबैक एक संगटित अभियान का हिस्सा हो सकते हैं इसलामी कट्रपंथी संगठन की भूमिका की और इशारा करते हुए उन्होंने कहा कि ये समु अक्सर बाहरी शक्तियों द्वारा वित्पोशित या उनके प्रभाव में होते हैं जो भारत को धार्मिक आधार पर विभाजित करना चाहते हैं ये लोग भारत के लोकतंत्र को अस्थिर करना चाहते हैं और हमारी विधाई प्रक्रियाओं को बाधित करना चाहते हैं। उन्होंने कहा इस बात पर शक करने की वज़ा ये है कि ये तत्व वक्फ विदहेग पर विचार विमर्श का लाब उठा कर मदभेद पैदा कर रहे हैं और जनमत का धुरुवी करन कर रहे हैं। ये प्रयास कट्रपंथी दंशील मुद्दों में हेर फेर करने की व्यापक रंडीती का हिस्सा हैं। उन्होंने लिखा कि कट्रपंथी, इसलामवादी परचारक जाखिर नाइक, पाकिस्तानी जासूसी एजनसी आईसाई, चीन और जमाते इसलामी बांगलादेश और तालिबान जैसे कट्रपंथी संग्ठनों जैसी विदेशी शक्तियों के प्रभाव को कम करके नहीं आका जा सकता। ये तत्व लंबे समय से भारत को अस्तिर करने और इसके लोकतंत्र को कमजोर करने की साजिश रच रहे हैं। वहीं संसदिये मामलों के मंत्री किरेन रिजुजु ने कहा कि जेपी सी को बड़ी संख्या में मिलने वाले फीडबैक को जाचना चाहिए। हाला कि उन्होंने कहा कि सरकार फिलहाल जेपी सी के मामले में दखल नहीं देगी। गरतलब है कि वक्फ संशोदन विदेग का कुछ मुस्लिम सम्हो द्वारा कड़ा विरोध किया जा रहा है। उनका कहना है कि वक्फ संशोदन विदेग के जरिये उनके धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप की कोशिश की जा रही है। वहीं वक्फ कानूनों के मौजूदा गरूप पर कुछ मुस्लिम धर्मगुरू आपती भी दर्च कर रहे हैं। बेट गए हैं। सारी छुरियां भर देती हैं। भीवार हम भार कर देती हैं। तो पुट्टी भर ले हां पुट्टी भर ले। वंडर वॉल पुट्टी दे एक बरफिक्ट फिनिश। दादी के हाथों का जादू और खुश्पु से महकता खर। MDH गरम मसाला, असली मसालों से भरा हुमें। क्योंकि हर रिष्टा है, स्वास से चुड़ा। बात जब पीडियों के लिए बनने वाले घर की हो, तो जिम्यदारी बड़ी हो जाती है। गैलन्ट समझता है ही जिम्यदारी। अब डबल M. रिप्स के साथ, गैलन्ट एडवान्स T.M.T. रिबार, निर्मान का रियल हीरो। इटाया है। अर्य वा, लेजेंड की बेर। इससे ता मैं कहलूँगा। प्यूचर बार्टिंग लेजेंड है। इसमें जिसका नाम लिखा है, बैट उसी को मिलेगी। अरे यार। दिखा, अगर इसमें मेरा नाम नहीं लिखा होता तो कितने दिक्कत हो जाती। इसलिए RBI कहता है, बैंक अकांट हो या बैंक लॉकर। उसमें नॉमिनी का नाम ज़रूर दर्श करें। आपकी जमा पुझी उसी को मिले जिसे आपने नाम लिख किया है। RBI कहता है, जानकार बनिये, सतर करें। जिंदगी की हर छोटी पड़ी जरूरत के लिए आप जो सपने सजाते हैं, बस उसी उमीद को तो हम सहारा लगाते हैं। SIP आपकी सेविंग्स को आपकी खातिर काम पर लगाई थी। आज ही अपनी पहली SIP की शुरूरात करें। अधिक जानकारी के लिए अपने वित्तिय सलाहकार से परामर्ष करें। LIC म्यूचल फंड द्वारा निवेशक शिक्षा की एक पहल। Mewchal Fund निवेश बाजार के जोकिन के अधीन है। योजनासिसम्बंधित सभी दस्तावेज़ों को ध्यान से पढ़िए। बेटियां घर की रौनक हैं। बेटियां घर सबारती हैं। बेटियां पीडियां सजाती हैं। बेटियां घर की बुनियाद कहलाती हैं बेटियों को सलाम करता है मोंगिया स्टील स्टील का पाद्शा गोल्डी मसाले के सौ ग्राम के स्पेशल पैक्स में फ्रेशनेस, लॉक ऐसे गोल्डी मसाले जहाँ जहाँ रिष्टे बनाएं वंडर वॉल पुटी दे एक बरफिक्ट फिनिश दिल्ली हाई कोट ने दिल्ली के सदर बाजार इस्तित शाही ईदगाह पार्क में जहासी की रानी की प्रतिमा इस्तापित करने पर रूख लगाने के अनरोध वाली याजका को खारिश कर दिया है क्या है ये पूरा मामला बता रहे हैं हमारे संबादाता ग्रीश निशाना दिल्ली के सदर बाजार के शाही ईदगाह पार्क में जहासी की रानी की मूर्ति लगाने की इजाज़त देने वाले दिल्ली हाई कोट के सिंगल जजज के फैंसले को चुनौती देने वाली याची का को दिल्ली हाई कोट की डबल बेंच ने खारिच किया दिल्ली हाई कोट ने शाही ईदगा मैनेजमेंट कमेटी को याची का दाकिल करने पर फटकार लगाई दिली हाई कोट ने कहा कि आप मामले को धार्मिक रंग देने की कोशिश कर रहे हैं कोट ने कहा कि हम महिला सरसक्तिकर्ण की बात करते हैं और आप एक महिला सैनानी की मूर्ती लगाने पर आपत्ति जता रहे हैं दिली हाई कोट ने कहा कि वह नैशनल हीरो हैं और उसको धार्मिक रूप नहीं देना चाहिए, सभी धार्मिक सिमाओं के परिवे हैं एक नैशनल हीरो हैं, आप इसको धार्मिक रंग देने की कोशिश ना करें। दिली हाई कोट ने कहा कि आप लोग qort के जरिये कमिनल पॉलिटिक्स करने की कोशिट कर रहे हैं दिली हाई कोट ने कहा कि कोट के बाहर कमिनल पॉलिटिक्स करिए इसका इस्तेमाल कोट के जरिये नहीं होना चाहिए याचिका के जरिये मामले को धार्मिक रंग देने की कोशिट की जा रही है याजिका करतेया ने कहा कि वहे बिना किसी सर्द के माफी मांगते हुए अपनी याजिका को वापिस ले रहे हैं दिली हाई कोट ने शाही इद्गा मैनेजमेंट कमेटी को गुरुवार तक माफी नामा दाखिल करने का निर्देश दिया है पधान मंत्री नेंद्र मोदी कल पुणे का दौरा करेंगे जयात्रा के तौरान वे एक जन्सभा को वहाँ समोधित करेंगे और एक नए भूमिगत वेक्ट्रो कोरिडोर का उद्खाटन भी करेंगे मोदी सरकार द्वारा पुणे में बुनियादी धाचे को मस्बूत करने का काम जारी है इसी क्रम में प्रधान मंत्री गुरुवार को सिविल कोर्ट से स्वार गेट तक नए भूमिगत मेट्रो कोरिडोर का उद्खाटन करने के सार्थ और एक नए मेट्रो मार्क की आधार शुला भी रखेंगे पुने महारास्टर का दूसरा सबसे बड़ा सहरे जहां पिसले एक दशक में कई अस्तनों पर परिवर्तन और बदलाव के बयार चली है पुने मेट्रो के अगर बात करें तो इन सारे जो विकास की जो गतिवीदियां हुए उनका एक प्रतिविम्ब है ऐसा माना जा रहा है कि पुने के में जो नई लाइन होगी मेट्रो की चाहे वो नई ट्रैक्स हों वो इस वक्त समय की मांग है और इसी मांग को पूरा करने के लिए प्रतान मंत्री पुने आ रहे है पुने मेट्रो कई अनूठी विशेश्टाव से सुसजित है एल्मूनियम बॉरी से बरी ये देश की पहली हल्की मेट्रो है स्टेशनों पर सौफीस्ती, वाटर रिसाइकल, शुन्य अप्षिश्ट निर्वहन, नो ट्री कर्डिंग पॉलिसी, सुविधाओ का एकी करन्ट, सौर रूट्जा से सैंत्रों का जुडाव पुने मेट्रो की कुछ अनूठी विशेश्ट नाए है पुने को मिलने वाली सौगात को लेकर पुने वासी खासे उचाहित है पुने मेट्रो शुरू हुआ है, इसका सभी लोगों को बहुत सा फाइदा हो रहा है इसमें ट्राइवल करने में बहुत आसानी होती है और जो मोदी साब ने ये काम किया, ये बहुत अच्छा किया पहले मुझे बहुत दिक्कत होती कि आने जाने में इसके अलावा पीम पुने में 22,600 करोड रुपे से अधिक की लागत वाली विभिन परियोजनाओं का उत्खाटन एवम शलन्यास करेंगे करीब 2950 करोड रुपे की लागत वाली पुने मेट्रो फेज वन के स्वार गेट से कात्राज एक्स्टेंशन के आधार शिला भी रखेंगे भिडे वाडा में क्रांती जोती सावित्री बाई फूले भालिका विद्याले के स्मारक की आधार शिला रखेंगे स्वदेशी रूप से विक्सित लगभग 130 करोड रुपे की लागत वाले तीन परम रोद्र सूपर कम्प्यूटर राष्ट को समर्पिट करेंगे मौसम और जलवायों अनसुन्भान के लिए तैयार 850 करोड रुपे के हाई परफॉमेंस कम्प्यूटिंग उद्खाट करेंगे पेट्रोलियम और प्राकर्टिक गैस शेत्र की 10,400 करोड रुपे की लागत वाली विभिन पहलों का शुभारम और उन्हें राट्स को समर्पिट भी करेंगे ट्रक ड्राइवरों और कैब ड्राइवरों की लंबी यात्रा के दौरान सुविधा के लिए महराश्ट के छट्रपती, समाजी नगर, पंजाब के फतैगर साहिन, गुजरात के सोनगर, करनाटक के बेलगावी और बैंगलियूरू रुरन इलाके में लगभग 2170 करोड रु को व्यापारिक यात्रियों और निवेशकों के लिए अधिक सुलब हो जाएगा, ओद्यों की गलियारा विधास कारिक्रम के तहद 7855 एकड में फैली, बिर्किन ओद्यों की किशेत्र को पीम राश्ट को समर्पित करेंगे, 6400 करोड से अधिक की लागत की इस परियोजना क को तीन चरणों में विकसित किया जाएगा, परदान मंतरी का कारिभार समालने के बाद नरिन्र मोदी अब तक 42 बार महारास्ट्रा के विभिन जीलों का दोरा कर चुके हैं, लेकिन चुकी महारास्ट्रा में कभी भी विधान सभा चुनाव की घूसना हो सकती है, इसलिए इ आकवल विकास के दिश्टी कोन से, बलकि राजनीतिक दिश्टी कोन से भी काफी महतवपूर्ण माना जा रहा है, अपने से योगी कफिल के साथ, योगी इश्कुमार सीतल, दूरतर्शन समाचार, महारास्ट्रा और यहाँ पर एक और छोटे से ब्रेक के लिए रुपते हैं राश्ट्रिय गोपाल रत्न पुरसकार, जिसमें इस बार से पूर्वोतर क्षेत्र को भी शामिल किया जा रहा है, आवेदन के लिए अवाद्स.gov.in पर जाएं या अपने नजदी की कॉमन सर्विस सेंटर, पशु छिकित साले या पशु पालन और डेरी विभाग से संपर करें. आवेदन 30 सितंबर 2024 तक. अबाया स्ली स्वाद. अबाया स्वाद. जब स्वाद के पड़े हो लाले, तो M.D.H. का चंकी चाट मसाला डाले. M.D.H. M.D.H. सारी छुरियां भर देती है, दीवार हमबार कर देती है. तो पुट्टी भर ले, हां पुट्टी भर ले. Wonderwall पुट्टी दे एक Perfect Finish. बेटियां घर की रौनक हैं। बेटियां घर सवार्ती हैं। बेटियां पेढियां सजाती हैं। बेटियां घर की बुन्याद कहला दी है बेटियों को सलाम करता है मोंगिया स्टील स्टील का बाद्शा आत्म निर्भरता और आत्म सम्माद चहरे पे खिली है मुस्कान हमने एक अटल पेंशन ही होजना लगाई है आज 6 करोड से अधिक लोगों ने भारत सरकार की अटल पेंशन यूजना में पंजी करण कराया है आप भे इस से जुड़े और लाब उठाएं गोल्डी मसाले के 100 ग्राम के स्पेशल पैक्स में फ्रेशनेस लॉक ऐसे गोल्डी मसाले जहां जहाएं रिष्टे बना है एमस नई दिल्ली आज अपना 69 इस्थापना दिवस मना रहा है किंद्री स्वास राजबंत्री प्रताव राओ जाधम ने इस्थापना दिवस समाहरू किया दक्ष्टा की इस मौके पर उन्होंने कहा कि एमस भारत में चिकिस्था सिक्षा, अनुसंधान और स्वास्त सेवा के शेत्र में अग्रणी हैं जिसकी उतकरष्ट विरासत दुनिया भर के चिकिस्था संस्थानों को प्रेरित करती है इमस लगाता साथ वर्ष से चिकिस्था संस्थानों में नंबर वन पर परा हुआ है इस्थापना दिवस के मौके पर इमस में फायर स्टेशन की भी शुरुआत की गई इमस नई दिल्ली ने बुद्वार को अपना उनहतरवा स्थापना दिवस मनाया केंद्रिय स्वास्ते राज्य मंत्री प्रताप राव जाधम ने इस्थापना दिवस समारों की अधर्ष्टा की स्वास्ते राज्य मंत्री ने इस मौके पर इमस में लगी प्रदर्शनी का भी अवलोकन किया स्वास्त राज मंत्री ने कहा कि भारत में चिकित्सा, शिक्षा, अनुसंधान और स्वास्त सेवा के शेत्र में अग्णी है उन्होंने कहा कि एम्स लगातार सात्वे वर्ष चिकित्सा संस्थानों में नमबर वन बना हुआ है जो एक बड़ी उपलब्दी है स्वास्त राज मंत्री ने एम्स में फायर स्टेशन का भी उखाटन किया किसी भी चिकत्सा संस्थान में ये पहला फायर स्टेशन है यह फायर स्टेशन दिल्ली फायर स्टेशन के सहयुक से बनाया गया है एक हजार गैलन पानी की शमतावाले इस फायल स्टेशन में छे फायर मैंन की तैनाती की गई है जो एम्स में आग लगने पर तेजी से बुझाने का काम करेंगे एम्स नई दिल्ली अब केंद्रिय स्वासमंत्राले के राष्ट्रिय संसाधन केंद्र के रूप में कारे करता है बीते दो वर्षों में एम्स में रोगी बिस्तरों में 30% से अधिक की व्रद्धी हुई है गेहन देखभाल और ऑपरेशन थीटर से वाव में करीब 40% की व्रद्धी हुई है एम्स में कई नई पहल की गई हैं अब एम्स में AI आधारित जाच सुविधा उपलब्द है एम्स में आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के तहत 7 लाग से ज़्यादा आभा आईडी बनी है और एम्स ने नई संतुष्ट एप भी लॉंच की है जहां लोग सुझा और शिकायत दोनों कर सकते हैं बीते दस वर्षों में देश में 22 एम्स नाय खुले हैं जहां वर्ष रस्तरिय चिकत्सा सुविधा उपलब्द है सभी एम्स टैली मेडिसिन की सुविधा से जुड़े हैं देश के सभी एम्स में ड्रोन की सुविधा उपलब्द होगी ड्रोन की सुविधा से आसपास के 35 किलोमीटर के दायरे में मेडिकल सप्लाई और रिपोर्स पहुँचाई जाएंगी 22 एम्स के होने से देश में मेडिकल सीटों की संख्या में व्रद्धी हुई है केंद्र सरकार ने अगले पांस साल में 75,000 नए मेडिकल सीट बढ़ाने की घोशना की है एम्स में पहली बार फायर स्टेसन में राया है ताकि रिस्पॉंस कम समय में हो माल लिए अगर कोई आग लगता है तो जल्द से जल उसको काबू पया जाए कैमरमन विस्वबंदू के साथ नितन दिसिंग डिटे निउस दिल्ली यहाँ पर एक और छोटे सब्डे करें रुपना है मिर्ची धन्या नहीं मिर्ची धन्या हल्दी MGH सारी छुर्यां भर देती है दीवार हम बार कर देती है तो पुट्टी भर ले हाँ पुट्टी भर ले वंडर वॉल पुट्टी दे एक वर्फिक्ट फिनिश महराष्ट्र तूरिज्म जिन्दगी की हर छोटी पड़ी जरुवत के लिए आप जो सपने सजाते हैं बस उसी उम्मीद को तो हम सहारा लगाते हैं S.I.P. आपकी सेविंग्स को आपकी खातिर काम पर लगाईगी आज ही अपनी पहली S.I.P. की शुरुआत करें अधिक जानकारी के लिए अपने वित्तिय सलाहकार से परामर्ष करें L.I.C. म्यूचल फंद द्वारा निवेशक शिक्षा की एक पहल म्यूचल फंद निवेश बाजार के जोखिम के अधीन हैं योजनासिसम्बंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें बेटियां घर की रौनक हैं, बेटियां घर सवारती हैं, बेटियां पीडियां सजाती हैं, बेटियां घर की बुनियाद कहलाती हैं, बेटियों को सलाम करता है मोंगिया स्टील, स्टील का बाच्षा बुड़ा पेस्ट में आयजित हुए पैतालिस में शत्रंज ओलम्पियाड में सौन पदक जीतने वाली भारती पुरुष और महिला टीम के सदस्यों ने तुधार मंत्री नेधर मोदी से आज अपने आवास पर मुलाकात की और उन्हें इसे जीत की बताई दी गौर तलब है कि दमदार प्रदाशन करते हुए भारत ने पहली बार शत्रंज ओलम्पियाड में महिला और पुरुष दोनों वर्गों में सौन पदक अपने नाम किया है भारत की पुरुष टीम में डी गुकेश, आर प्रगरना नंदा, अर्जुन एरिकैसी, वेजित गुजराती और पेंटाला हरीकरशन शामिल थे इस टीम ने सुलोवेनिया को हरा कर सौन पदक जीता है जबकि महिला टीम ने हरिकाद, रोणा, वल्ली, आरश, मैशाली, दिव्याद, श्मुक, वंतिका, अगरवाल और तानिया, सच्देश शामिल रही भारती महिला टीम ने अजर वेजान को हरा कर सौन पदक पर कबज़ा किया इससे पहले साल 2014-2022 में पुरुषों ने कांस और जबकि महिलाओं ने 2022 में कांस पदक जीता था केंद्री वानेजे और उद्योग मंत्री प्यूश गोयल ने उननीसवी भारत आस्ट्रेलिया संयुक्त मंत्री स्तरी आयोग की बैठक में भाग लिया यह बैठक बुद्वार को आस्ट्रेलिया में आयोजित हुई यहाँ प्यूश गोयल ने उनस्ट्रेलिया के व्यापार और परेटन मंत्री डॉन फेरल के साथ बैठकी सह अध्यक्षता की बैठक के दौरान दोनों देशों ने द्वीपक्षिया आर्थक संबंधों को बढ़ाने के तरीकों पर चर्चा की रेल मंत्री अश्वीनी वैशनाव ने सवाई माधोक और कोटा सेक्षन के पीड कवच 4.0 का सफल परीक्षन किया ये कवच सत्रा देखते ही अपने आप ट्रेन को रोग देगा रेल में ने कवच 4.0 के तहट एक स्वचालिट सिस्टम तैयार किया है ये कवच रेल इंजन को हाई लिवल की सुरफ्चा प्रदान करेगा संजीवनी क्रेडिट को अपरेटिव रकरण में कींद्रिय संस्कृती अवंपरियतन मंत्री गजींदर सिंग शेखावत को राजस्थान हाई कोट से क्लीन चिट मिल गई है शेखावत ने एफायार और जांचित रद्द करने के लिए याचिका दायार की थी जिस पर जस्टिस अरुण मोंगा की बेंच ने सुनवाई की पूर्व केंद्रिय मंत्री और हमीर पूर से सांसद अनुराग सिंग ठाकुर ने पुणे के फर्ग्यूसन कॉलेज और MIT युनिवरसिटी में विक्सित भारत अमबेजडर युवा कनेक्ट कारिक्रम को संबोधित किया उन्होंने कहा कि भारत की युवा आबादी देश के विकास में महत्वकून भूमी का निभाई की बलरामपुर जिले की उतरौला से पूर्व सपा विधायक आरेफ अन्वर हाश्मी पर इडीनी कारवाई करते हुए सपापूर्व विधायक की बलरामपुर गूंडा और लखनव की 8 करोड 24 लाग की संपत्ती को कुर्ख कर दिया है आरेफ अन्वर हाश्मी की इस से पहले 2023 तक प्रशासन ने 115.87 करोड की संपत्ती कुर्ख की है रक्षान उसंधान अवंविकास संगठान DRDO ने भारत ये प्रोध योगी की संस्थान IIT दिल्ली की शोद करताओं की साथ मिलकर Advanced Ballistic for High Energy Default नामक हलकी वजन की Bulletproof जैकेट बनाई है जैकेट को IIT दिल्ली में DRDO Industry Academia Center of Excellence में बनाया गया है दिल्ली नगर निगम में आमादमी पार्टी की दो निगम पार्षद भाजपा में शामिल हो गई है दिल्शाद कॉलोनी से बहन प्रीती और ब्रीन पार्क से सरीता फोगाट ने भाजपा की प्राथमिक सदस्यता भीली दिली प्रदेश अध्यक्ष विरेन सच्देवा और कींद्री मंत्री हर्ष मल होत्रा की मौझूद्गी में ये दोनों महिला पार्षद भाजपा में शामिल होई प्रुत्र प्रदेश में बहराईच के कैसर गंज तहसील क्षेतर में सरकारी भूमी पर बने 23 अवैध मकान पर बुल्डोजर चलाया गया हाई कोट के आदेश के बाद यहां बुल्डोजर की ये कारवाई की गई बता दें कि हाई कोट ने 139 स्ट्रक्चर को नोटिस भीजा था जिसमें से करिब 100 लोग घर दुकान खाली कर चुके हैं SDM आलोग प्रसाद ने बताया कि हाई कोट के आदेश पर 30 अवैध मकान पर बुल्डोजर चलाया गया है